दोस्तों भगवान स्री कृष्ण और राधारानी की जोड़ी को प्रेम की निसानी माना जाता है इन दोनों का प्रेम इतना पवित्र था इस बात से ही पता लगाया जा सकता है कि भगवान स्री कृष्ण की सोला हजार से अधिक रानिया होने के बावजूर उनके साथ स्री राधारानी का ही नाम जोड़ा जाता है और उनके साथ स्री राधारानी की ही पूजा की जाती है और हर व्यक्ति स्री कृष्ण से पहले राधारानी का नाम जबता है और स्री कृष्ण के साथ ही उनकी हर एक तस्वीर आती है लेकिन अगर इन दोनों का प्रेम इतना ही अटूप और सर्व पर ये था तो फिर स्री कृष्ण और राधा रानी का विवा क्यों नहीं हुआ या सवाल हर किसी के मन में उठता है और स्री कृष्म के जाने के बाद आखिर फिर स्री राधारानी का विवा किसके साथ हुआ ये वो तमाम सवाल हैं जिनके उत्तर तुमें हिंदु धर्म के अलग अलग द्रंतों में अलग अलग उत्तर मिलेंगे आज के वीडियो में हम यही बताने की कोसिस करेंगे कि भगवान श्री कृष्म के जाने के बाद आखिर राधारानी का विवा किसके साथ हुआ तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से निवेदन करूँगा कि प्लेज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें और वीडियो बनाने में हमारा हंसला बढ़ाएं ताकि हम ऐसे ही इतियाज की और नई नई रहस्मे जानकारिया आप तक पहुचा सकें तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं राधारानी के विवा के बारे में तो मित्रों जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि राधारानी और स्री कृष्ण के विवा के बारे में अलग-अलग धरम गरंतों में अलग-अलग जानकारी मिलती है जिसके बारे में मैं आपको एक-एक करके बताने जा रहा हूँ लेकिन उससे पहले या जानते हैं कि आचिर राधारानी थी कौन और वह किसका अवतार थी जैसा कि आप सब जानते हैं कि भगवान स्री कृष्ण विश्ण के अवतार है कि इनकी दो पत्मिया है एक लग्षमी और एक महालक्षमी जो माता सीता और रुकमणी वो लग्षमी का ही रूप थी जबकि देवी राधा को महा लक्षमी का अवतार माना जाता है यहाँ पर यहाँ भी बता दू कि भगवान विश्नु के साथ माता लक्षमी धरती पर अवतार लेती आई हैं जबकि महा लक्षमी ने धरती पर पहली बार ही राधा के रोप में अवतार लिया था और वो भी सिर्फ और सिर्फ स्री कृष्ण यानिकी भगवान विश्णू के लिए द्वापर युग में भगवान विश्णू ने स्री कृष्ण के रूप में धर्ती पर अउतार लिया था कृष्ण और राधा की प्रेम कहानी को कौन नहीं जानता क्रिष्ण के बिना राधा अधूरी है तो राधा के बिना क्रिष्ण भी अधूरे हैं क्रिष्ण को राधा से अलग नहीं किया जा सकता जहां क्रिष्ण का नाम आता है वहां राधा को भी याद किया जाता है क्रिष्ण का बत्पन गोकुल में बीता था ब्रज का हर कोना आद भी राधा और कृष्ण पे प्रेम की गाथा को जिन्दा रखे हुए है कहते हैं कि स्री कृष्ण और राधा के बीच इतना गहरा प्रेम था फिर भी दोनों का मिलन नहीं हुआ हाला कि कुछ प्राणिक मानताएं ऐसी भी हैं इसमें कृष्ण और राधा के विवा का जिक्र है भंडारी वन नाम की एक जगा है आपकी गवा है कि कृष्ण और राधा का विवा हुआ था भगवान श्री कृष्ण की जन्म इस्तली मत्रा से 30 किलोमीटर दूर मत्त तहसील में इस्तित भंडारी वन में एक अनुखा मंदिर है इस मंदिर में श्री कृष्ण और राधा की मूर्ती है खास बात या है कि इस मूर्ती में श्री कृष्ण के हाथों में बासुरी नहीं कि कृष्ण और राधा दूलहा दुलहन का वेश धारन किये हुए हैं और ब्रम्ह जी उन्हें आजिलवाद दे रहे हैं ब्रम्ह वर्धा पुरान और कर्क सहिता में राधा और कृष्ण के विवा का जिक्र मिलता है इसके मुताबिक खुट जगत गुरु ब्रह्मा ने रादा और कृष्ण की साधी कराई थी इस कथा के मुताबिक जब कृष्ण छोटे थे तब नंद बाबा उन्हें गाय चराने के लिए साथ ले गए थे गाय चर रही थी और नंद बाबा ठक गए थे इसलिए वह एक पेंड के नीचे लेट गए और उनकी आख लग गई कुछ देर बाद उनकी आखे कुली तो सूरज धन चुका था और चारो तरफ अंधेरा हो गया था नंद बाबा दर गए तभी उन्हें दूर से एक रोसमी दिखाई एक गोपी उनकी और बढ़ रही थी वो गोपी और कोई नहीं बल की रादा थी रादा ने देवी का दूब धारन किया था नंद बाबा रादा को जानते थे इसलिए उन्होंने नन्हे काना उन्हें सौप दिए और कहा कि वा सही सलामत उसे घर ले जाकर यसोदा को दे दें फिर नंद बाबा अपनी गायों को लेकर वहां से चले गए तभी एक चमत कार हुआ और राधा की गोदी से नन्हिल काना गायब हो गए कुछ ही पल में राधा के सामें कृष्ण भगवान के रूप में प लुकने के लिए कहा कुछ ही समय में जगत गुरुप ब्रह्मा वहां प्रघट हुए उन्होंने मंत्र उच्चारण किया और अग्न कुंद के साथ राधा और कृष्ण ने गंधर विवा किया विवा होने के बाद ब्रह्मा जी चले गए और कृष्ण भी अपनी बाल अवस का में वापस आ गए